Hello everyone and welcome to our channel join MNS academy. आज के वीडियो में हम जो Static GK question के नेक्स्ट पार्ट थे वो करेंगे। फर्स्ट वीडियो में हमने फर्स्ट से लेके 50 तक कर लिया था, तो आज हम 50 टू 100 करने वाले हैं, ठीक है। और अगर आपको वीडियो का पीडीएफ चाहिए तो आप telegram channel ज्वाइन कर सकते हैं join MNS academy, और आप हमें Instagram पे भी ज्वाइन कर सकते हैं at the rate M N S dot academy के नाम से। तो प्रीवियस वीडियो में हमने ये वाले क्वेश्चन किए थे, ठीक है, आइलैंड वाला किया था लास्ट 50, और आज हम 51 से स्टार्ट करेंगे। तो पहला क्वेश्चन है, which country is the largest uranium producer in the world. Uranium की लार्जेस्ट प्रोड्यूसर कौन सी कंट्री है, ठीक है, कनाडा, कजाकिस्तान, अजरबैजान या ऑस्ट्रेलिया। तो इसकी करेक्ट आंसर है कजाकिस्तान, ठीक है। और कजाकिस्तान की कैपिटल क्या है? नूर सुल्तान, ठीक है, इसकी कैपिटल है नूर सुल्तान। और कनाडा की कैपिटल है ओटावा और ऑस्ट्रेलिया की है कैनबरा, और ये आया भी था एग्ज़ाम में, ठीक है, कैनबरा ये इसकी कैपिटल है, ये 2020 में आया था। जैसे कि मैंने प्रीवियस वीडियो में बोला था, जितने भी मिनरल ओर्स होते हैं जैसे बॉक्साइट, आयरन, यूरेनियम, ये सब हो गया, इनकी जो लार्जेस्ट प्रोड्यूसर कंट्री है या स्टेट है वो आपको अच्छे से याद करना है, ठीक है। अगला है highest peak of South India. South India की हाईएस्ट पीक क्या है? ये क्वेश्चन भी आया हुआ है। अनीमुडाई, महेंद्रगिरी, नीजा हिल या रोहतांग। इसकी करेक्ट आंसर है अनीमुडाई, ठीक है। अनीमुडाई हिल जो है ये साउथ इंडिया की हाईएस्ट पीक है। नेक्स्ट है the deepest place on the earth. Earth का डीपेस्ट प्लेस क्या है? Arabian Sea, Caspian Sea, Dead Sea या ब्लैक सी। तो इसका करेक्ट आंसर है डेड सी, ठीक है, ये डीपेस्ट है, ऐसे याद कर लेना, डी से डी डी जो हो गया, डीपेस्ट और डेड, ठीक है। तो ये पार्ट ऑफ पैसिफिक ओशियन है, ठीक है, पैसिफिक ओशियन का पार्ट है ये। 54, Konkan is local language of, ये कहाँ की लोकल लैंग्वेज है, ठीक है, केरला, गोवा, तेलंगाना, दादर है, नागर हवेली। तो ये गोवा की लोकल लैंग्वेज है। 55, which state is the highest producer of sugar cane. पिछले वीडियो में हमने विच कंट्री किया था ना, इसमें स्टेट पूछा है, कौन सा स्टेट है जो हाईएस्ट प्रोड्यूसर है शुगर केन का। ऑप्शंस देखते हैं, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश या मध्य प्रदेश। तो करेक्ट आंसर है उत्तर प्रदेश, ठीक है, ये हाईएस्ट प्रोड्यूसर है शुगर केन का। 56, how much percent population of the world lives lives in plateau. World की कितनी परसेंट पॉपुलेशन जो है प्लेट्यूज में रहती है? 7%, 10%, 12% या 9%। तो इसका करेक्ट आंसर है 9%, ठीक है, 9% लोग जो है वो प्लेट्यूज में रहते हैं। ये पढ़ा होगा ज्योग्राफी में, प्लेट्यू, प्लेन, माउंटेन्स, उसमें जो डिवाइड होते हैं, ठीक है, तो उसका ही एक पार्ट है प्लेट्यू।
Fifty seven, the highest amount of non active gas is found in atmosphere of which gas. ठीक है, जो हाईएस्ट अमाउंट है कौन सा नॉन एक्टिव गैस का जो एटमॉस्फेयर में पाया जाता है? नियॉन, हीलियम, क्रिप्टन या आर्गन। इसका करेक्ट आंसर है आर्गन। ये जो है नॉन एक्टिव होता है, ठीक है। Fifty eight, which of the following plateau is famous for the tea, sorry production of tea. ठीक है, प्रोडक्शन ऑफ टी के लिए कौन सा जो प्लेट्यू है इनमें से वो फेमस है? Malwa plateau, north east extension plateau, western Ghat plateau या शिलोंग प्लेट्यू। तो शिलोंग प्लेट्यू जो है वो टी के लिए फेमस है। आपने देखा भी होगा यहाँ पे स्टीप में ऐसे करके टी के बहुत सारे बड़े बड़े बागान होते हैं, ठीक है। और उनका मूवीज़ वगैरह में देखा होगा जैसे कि ऐसे सर के पीछे टोकरी वगैरह रख के वो चुनते हैं, तो उस टाइप का होता है, ठीक है। और यहाँ पे ऐसा होता है उसका एक रीज़न भी होता है, ठीक है। जो टी के प्लांट होते हैं वो बहुत छोटे छोटे होते हैं, उनको पानी बहुत चाहिए होता है, तो पानी हमेशा ऐसा फ्लो करते रहे, उसकी वजह से ये ऐसे स्टीप में करते हैं और सबको पानी भी मिलता रहेगा, पानी फ्लो भी करता रहेगा, जमा नहीं होगा कहीं पे। फिफ्टी नाइन है, sun contain how much percent mass of the entire solar system. पूरे सोलर सिस्टम का सन कितना परसेंट मास कंटेन करता है, ठीक है। Sixty five percent point three nine, sixty nine percent point one eight, ninety nine point eight six या नाइन्टी वन पॉइंट टू सेवन। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी ninety nine point eight six, ठीक है। और मतलब सोच के देखो हमारी जितने भी बाकी प्लैनेट्स हैं उस सन के कंपेयर में कितनी छोटी हैं, ठीक है। फिर estimated age of Aravalli ranges, ये पिछले वीडियो में भी बताया था मैंने, जिसका पहला पार्ट था जिसमें वन से हमने फिफ्टी तक क्वेश्चन किया है कि अरावली रेंजेस जो है ये ओल्डेस्ट रेंजेस मानी जाती है, ठीक है। तो ये कितने साल पुरानी होगी, ऑप्शन देखते हैं, four fifty million years, five hundred million years, two seventy million years या seven sorry five seventy million years. तो इसका करेक्ट आंसर है option D five seventy million years. तो ये इतने साल पुरानी है, मतलब इनको माना जाता है ये, ठीक है। सिक्सटी वन है, which of the following soil is friendly for pulse pulses crop production. Pulses दाल वगैरह जो होते हैं उनको पल्सेस बोला जाता है, जो उनके उनके क्रॉप के प्रोडक्शन के लिए कौन से सॉइल को सबसे फ्रेंडली माना जाता है? Red soil, black soil, alluvial soil या एसिडिक सॉइल। तो रेड सॉइल को माना जाता है सबसे बेस्ट, ठीक है। और ये मध्य प्रदेश वगैरह में फाउंड पाई जाती हैं, ठीक है। ब्लैक सॉइल किसके लिए होता है? कॉटन के लिए, ठीक है। ब्लैक सॉइल कॉटन के लिए, और ये महाराष्ट्र में पाई जाती है।
महाराष्ट्र में, और ये होती है कॉटन के लिए। अगला है which of the following state has launch we safe tunnel while COVID nineteen. Covid nineteen के टाइम पे कौन सा स्टेट है जिसने वी सेफ टनल लॉन्च किया है? आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र, कर्नाटका, तेलंगाना। तो इसका करेक्ट आंसर है तेलंगाना, ठीक है। इन, इन्होंने लॉन्च किया है we safe tunnel. 63, which one is odd in solar system. इसमें से कौन सा ऑड है, ठीक है। अब सारे तो प्लैनेट्स ही हैं, पर इसमें से ऑड कौन सा है वो बताना है, ठीक है। वीनस, मार्स, अर्थ या सैटर्न। तो सैटर्न जो है उसको ऑड माना जाता है, इसको गैस जाइंट या गैलेक्सी लाइफ बोला जाता है, ठीक है, इसलिए इसको ऑड माना जाता है। फिर 64 है, which of the following is associated with Subhash Chandra Bose. Subhash Chandra Bose से इसमें से कौन सा जो है वो एसोसिएटेड है, ठीक है। Rani Lakshmibai regiment, all India Muslim League, Bardoli movement या क्रिस्प मूवमेंट। तो देखो एक वेब सीरीज़ भी आई थी इनके ऊपर, ठीक है, तो इसमें था रानी लक्ष्मीबाई रेजिमेंट, और ये इंडिया की फर्स्ट ऐसी रेजिमेंट थी, मतलब पूरे वर्ल्ड की, जिसमें वुमेंस थी सिर्फ, ठीक है। Rani Lakshmibai regiment. All India Muslim League से तो होगा नहीं उनका। क्रिस्प मूवमेंट तो एक फॉरेनर जो इन, आए थे इंडिया में उनको वापस करने का या उन्हों, उन्होंने स्टार्ट किया था, कुछ उस टाइप का मिशन था ये, तो इसमें भी होगा नहीं, ठीक है। Then 65, tea cultivation belongs to. Tea cultivation कहाँ होती है? Cool place, warm place, humid place या रेनी प्लेस। तो अभी मैंने बताया आपको कि टी के लिए जो प्रोडक्शन के लिए होता है, अभी इसके पहले ही कौन सा क्वेश्चन था पता नहीं, दो तीन क्वेश्चन पहले, ठीक है, आया था टी के ऊपर, तो मैंने बताया था ना उधर ऐसे स्टीप में होते हैं उनकी, और उनको पानी बहुत चाहिए होता है, तो इसलिए वो रेनी सीजन में होता है, ठीक है। Which continent is known as white continent. देखो बहुत ईजी, कौन सा कॉन्टिनेंट है जिसको वाइट कॉन्टिनेंट बोलते हैं? एशिया, अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया या अंटार्कटिका। अंटार्कटिका को बोलते हैं, क्यों बोलते हैं? क्योंकि वहाँ सफ़ेद लोग रहते हैं? नहीं, क्योंकि वो हमेशा स्नो से ही कवर रहता है, ठीक है, स्नो से कवर्ड रहता है ये, इसलिए इसको वाइट कॉन्टिनेंट बोलते हैं। 67, national library situated in. National library कहाँ सिचुएटेड है? कोलकाता, न्यू दिल्ली, मुंबई या पुणे। तो ये है कोलकाता में, ठीक है, कोलकाता में ये। 68, which of the following was a Brahmin dynasty. इनमें से कौन सी डायनेस्टी जो है वो ब्राह्मण डायनेस्टी है? तो Gupta dynasty, Maurya dynasty, Wadiyar dynasty या सुंगा डायनेस्टी। तो ये जो डायनेस्टी है ये ब्राह्मण डायनेस्टी है। 69, in which country Ganga is known as Padma. कौन सी कंट्री है जिसमें गंगा को पद्मा के नाम से जाना जाता है, गंगा रिवर को? नेपाल, सॉरी बांग्लादेश, भूटान, म्यांमार। तो इसका करेक्ट आंसर है नेपाल, ठीक है।
नेक्स्ट है Kra canal is situated in which country. ये कनाल है, ये कौन सी कंट्री में सिचुएटेड है? कनाल से याद है एक क्वेश्चन आया था, कंट्री ऑफ कनाल किसे बोलते हैं, ठीक है। MNS 2020 में क्वेश्चन आया था कंट्री ऑफ कैनाल किसे बोलते हैं, तो किसको बोलते हैं? पाकिस्तान को, ठीक है। अभी ये वाला कैनाल किधर लोकेटेड है, ऑप्शंस देखते हैं, इंडिया, सिंगापुर, जापान या थाईलैंड। तो ये थाईलैंड में है और इस कैनाल को थाई कैनाल भी बोलते हैं, ठीक है, थाई कैनाल। नेक्स्ट है Dhyanchand stadium is situated in. तो ये ध्यानचंद्र किसके नाम पे है? मेजर ध्यानचंद्र के नाम पे है। और वो क्या करते थे? हॉकी खेलते थे, ठीक है, हॉकी। और national sports day, national sports day जो होता है ये इन्हीं के बर्थडे के दिन होता है, ठीक है। तो ये स्टेडियम कहाँ है ये पूछा हमसे, कोलकाता, न्यू दिल्ली, चंडीगढ़ या बैंगलोर। तो ये है न्यू दिल्ली में, ठीक है, न्यू दिल्ली में। 72, which of the following is known as Adam's apple. Adam apple के नाम से किसको जाना जाता है? लिवर, ऑसोफेगस, लैरिनेक्स या पैनक्रिया। तो इस बहुत बेसिक क्वेश्चन है, लैरिनेक्स को एडम एप्पल के नाम से जाना जाता है, ठीक है। बॉयज़ में होता है बेसिकली वो एक्सटेंशन, मतलब उनका गले के आगे ऐसे हो जाता है, ठीक है, तो उसको एडम एप्पल बोलते हैं। 73, world highest volcanic mountain Cotopaxi is situated in. ये कहाँ पे सिचुएटेड है पूछा है, इंडोनेशिया, जापान, इक्वाडोर या जर्मनी। तो ये इक्वाडोर में सिचुएटेड है। 74, there is a trend of worship of which planet in Europe. Europe में कौन से प्लैनेट की वर्कशिप की जाती है? मार्स, वीनस, सन या जुपिटर, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर है जुपिटर। हम लोग सन की पूजा करते हैं, है ना, सूर्य भगवान की पूजा करते हैं। हमारे बहुत सारे फेस्टिवल्स जो होते हैं उसमें भी हम सूर्य भगवान की पूजा करते हैं, काफ़ी लोग सुबह उठ के सूर्य को जल देते हैं, ठीक है। तो उसी तरीके से यहाँ पे ये लोग जुपिटर की पूजा करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है G O I is looking for which state to produce saffron. G O I क्या है? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया कौन से स्टेट को चाहती है या देख रही है कि वो सैफरॉन का प्रोडक्शन करे। तो ऑप्शन है जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, कर्नाटका या सिक्किम। तो देखो जम्मू कश्मीर नहीं होगा, क्यों नहीं होगा? क्योंकि जम्मू कश्मीर में तो पहले से ही सैफरन की प्रोडक्शन होती है और वो हाईएस्ट है इंडिया का जहाँ सैफरॉन प्रोडक्शन होती है, ठीक है, हाईएस्ट है वो। तो उसके अल्टरनेटिव्स खोज रहे हैं वो, तो वो हिमाचल प्रदेश है, ठीक है। हिमाचल प्रदेश में वो चाहते हैं कि सैफरन का प्रोडक्शन स्टार्ट हो। नेक्स्ट है Khedi district is famous for. ये डिस्ट्रिक्ट किस चीज़ के लिए फेमस है? सिल्वर, गोल्ड, एल्युमिनियम या कॉपर। तो इसका करेक्ट आंसर है कॉपर, ठीक है। और ये जो डिस्ट्रिक्ट है ये राजस्थान में है, ठीक है।
नेक्स्ट है first woollen mill established in India. जो फर्स्ट वुलन मिल है वो कहाँ एस्टैब्लिश्ड हुआ था इंडिया में? सूरत, बरेली, कानपुर या मसूलीपट्टनम। तो ये कहाँ हुआ था? कानपुर में हुआ था, ठीक है। कानपुर में लाल इमली मिल नाम था उसका, लाल इमली मिल, ठीक है। मिल बोला जाता है उसको जहाँ कुछ प्रोडक्शन होती है बड़ी अमाउंट में। नेक्स्ट क्वेश्चन है 79, Hirakud dam situated on which river. ये क्वेश्चन भी मैंने आपको करवा चुका है क्विज में, ठीक है। तो ये कहाँ पे सिचुएटेड है? कृष्णा, गंगा, महानदी या कावेरी। तो इसका करेक्ट आंसर है महानदी। महानदी कहाँ है? उड़ीसा में, ठीक है। महानदी उड़ीसा में जो है ये उधर सिचुएटेड है। क्वेश्चन 80 है, which is the coolest place in India. Coolest place सबसे ठंडा, ठीक है, वो प्लेस कौन सा है? लेह, मनाली, कुल्लू या सोलन। तो लेह, लेह सबसे ठंडा है इंडिया का। 81, which shipyard of Indian Navy is use to manufacture warship. ये मैंने आपको करंट अफेयर सेशंस में भी बताया कि शिप्स बहुत तरीके से होते हैं, ठीक है। एक शिप जो होता है, अ, चेकिंग करने के लिए होते हैं, ठीक है। फिर कुछ वॉरशिप्स होते हैं, कुछ लोडिंग मैन्युफैक्चरिंग करने के लिए होते हैं। तो ये वॉरशिप की बात हो रही है यहाँ पे। तो कौन सा शिपयार्ड है? तो Garden Reach Workshop, Cochin shipyard, Mazagon Dock या हिंदुस्तान शिपयार्ड। तो इसका करेक्ट आंसर है गार्डन रीच शिपयार्ड, ठीक है। 82, which country is known as country of canal. देखो मैंने बोला ये क्वेश्चन आया था, ये फिर से आ गया, तो आंसर तो बता ही दिया था मैंने, पाकिस्तान है, ठीक है। पाकिस्तान को बोलते हैं country of canal. Which of the following ruler introduce Gharai and Charai. तो घराई और चराई जो है ये टैक्स जो है उसके नाम है, ठीक है। तो ये कौन से रूलर ने लगाया था? अकबर, शेरशाह सूरी, अलाउद्दीन खिलजी या सिकंदर लोदी। तो ये लगाया था अलाउद्दीन खिलजी ने, ठीक है। घराई मतलब घर पे जो रह रहे हो उसका टैक्स, चराई जो चराने जाते हैं ना एनिमल्स को, ठीक है, गाय या जो भी ऐसे एनिमल होते हैं रूमिनेंट एनिमल्स, उनको जो चराने जाते हैं घास वगैरह, तो उसके लिए, ठीक है, उसका टैक्स और घर पे रहने का टैक्स। तो ये दो टैक्स था, घर आई और चराई। फिर 84 है, which article is associated with money bill. Money bill से कौन सा आर्टिकल एसोसिएटेड है, ठीक है। तो एक एक करके पहले मैं सारे आर्टिकल के बारे में आपको बता दे रही हूँ, आपको इतना डीप में नहीं जानना, लेकिन अगर कोई आ रहा है तो देख लो, ठीक है। 48 जो आर्टिकल 48 ए है ये होता है एनवायरनमेंट से रिलेटेड।
एनवायरनमेंट से रिलेटेड, ठीक है। आर्टिकल 324 जो है ये होता है इलेक्शन कमीशन से रिलेटेड, इलेक्शन कमीशन से रिलेटेड। आर्टिकल 110 जो होता है ये होता है मनी से रिलेटेड, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर भी यही हो जाएगा, मनी से रिलेटेड ये होता है। और ये आर्टिकल 371, ठीक है, ये होता है स्पेशल प्रोविजन फॉर स्टेट, जो जम्मू एंड कश्मीर में था, ठीक है, जो हटा दिया ना आर्टिकल थर्टी थ्री सेवेंटी वन, तो ये स्पेशल प्रोविजन फॉर स्टेट जो होता है वो था, ठीक है। 85 है, Ganga canal is majorly use for cultivation in which state. ये जो गंगा कैनाल है ये कौन सी स्टेट में कल्टीवेशन के लिए यूज़ होता है? वेस्ट बंगाल, उत्तराखंड, मध्य प्रदेश या राजस्थान? तो ये राजस्थान में होता है, ठीक है। और इसको लाइफ लाइन ऑफ राजस्थान के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि सारी कल्टीवेशन इधर से इधर के उससे हो रही है, ठीक है। पानी एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है कल्टीवेशन के लिए या लाइफ के लिए, तो इसको लाइफ लाइन ऑफ राजस्थान बोला जाता है। 89 है, which is the largest canal of India. India का लार्जेस्ट कैनाल क्या है? Indira Gandhi canal, Yamuna canal, Sirhind canal या हीराकुंड कैनाल? तो इसका करेक्ट आंसर है इंदिरा गांधी कैनाल, ठीक है। और ये भी राजस्थान में है, Rajasthan. Betwa river meets with, ये जो बेटवा रिवर है किससे जाके मिलती है इनमें से? Yamuna river, Ganga river, Kaveri river या झेलम रिवर? तो ये यमुना से मिलती है, ठीक है, यमुना से मिलती है यूपी में, बेटवा और यमुना मिलते हैं यूपी में। Then 88, very famous Gir forest is situated in, ये मैंने बहुत बार करवा रखा है, ठीक है। इसका आंसर आप मुझे कमेंट करके बताओगे। ये मैंने आपको क्विज़ में करवा रखा और भी अलग अलग वीडियो में करवा रखा है, नेशनल पार्क के जो वीडियोस थे उसमें भी बता रखा है, तो आपको ये खुद कमेंट करके बताना है, ठीक है। मुझे आंसर्स चाहिए सबसे। Bandipur reserve is famous for, ये बंदीपुर जो रिजर्व है ये किसके लिए फेमस है? Tiger, one horn rhino, lion या एलिफेंट? ये किसके लिए है? टाइगर के लिए, ठीक है। और ये है कहाँ? ये है कर्नाटक में, ठीक है, कर्नाटक में। वन हॉर्न राइनो कहाँ का ये एग्ज़ाम में आया था, ये भी आप कमेंट करके बताओ। ये जो MNS 2020 हमने सॉल्व किया था क्वेश्चन पेपर, उसमें मैंने बताया था वन हैंड राइनो के ऊपर क्वेश्चन आया था, ठीक है। 90, which of the following contain maximum storage. अभी D V D, B R D, C D, H V D जो हैं इनमें से सबसे ज़्यादा स्टोरेज किस में होती है? और स्टोरेज से पहले आपको इन सब का फुल फॉर्म भी याद करना है, क्योंकि इस बार फुल फॉर्म बहुत आए थे और ज़्यादातर जो फुल फॉर्म थे वो कंप्यूटर से ही रिलेटेड थे, ठीक है। तो आपको कंप्यूटर से रिलेटेड जैसे एटीएम मशीन है या एटीएम का फुल फॉर्म क्या होता है, वैस अगर वैसा कुछ आ रहा है पढ़ते पढ़ते तो आपको उसका फुल फॉर्म ध्यान में रखना है, ठीक है। डीवीडी का फुल फॉर्म क्या होता है? Digital versatile disc. BRD का होता है ब्लू रे डिस्क। सीडी का तो सबको पता होगा कॉम्पैक्ट डिस्क।
और एच वी डी का होता है होलोग्राफिक वर्सटाइल डिस्क, ठीक है, होलोग्राफिक वर्सटाइल डिस्क। तो सबसे छोटी जो स्टोरेज होती है, सबसे लेस जो स्टोरेज बोल सकते हैं वो सीडी की होती है। आपके घर में देखना होगा, सबके घर में ही होगा, बहुत पुरानी पुरानी सीडीज़, और वो जो सीडीज़ होती है ना उस पर लिखा रहता है उधर, ऐसे जो गोल करके होता है इधर सेवन हंड्रेड एम बी, ठीक है, ऐसे लिखा रहता है। सेवन हंड्रेड एम बी अभी कितना लो होता है खुद सोच लो, ठीक है। तो सबसे कम जो हुआ ये सीडी में होता है और सबसे ज़्यादा इसमें होता है एच वी डी में, ठीक है। देन अगला है Wular lake belong to, Wular lake कहाँ है, ठीक है, एक वुलर लेक है और एक फुलर लेक है, तो कंफ्यूज नहीं होना है। तो ऑप्शन देखते हैं, महाराष्ट्र, आसाम, उत्तर प्रदेश, कर्नाटका। तो ये कहाँ है? उत्तर प्रदेश में, ठीक है, ये फुलर लेक उत्तर प्रदेश में। 92 Taklamakan desert is situated in which country? बहुत ही अजीब सा नाम है, ठीक है। ये कौन से, ये एक डेजर्ट है, कौन सी कंट्री में सिचुएटेड है बोला है, इंडिया, चाइना, पाकिस्तान या श्रीलंका। तो ये है चाइना में, ठीक है। 93 which state is the highest producer of garlic? कौन सा स्टेट गार्लिक का हाईएस्ट प्रोड्यूसर है? राजस्थान, हिमाचल प्रदेश, गुजरात या जम्मू एंड कश्मीर। तो इसका करेक्ट आंसर है Rajasthan. 49 Afghanistan is famous for, Afghanistan किसके लिए फेमस है, ठीक है, gun making, bat making, cement making या कारपेट मेकिंग। तो ये कारपेट मेकिंग के लिए है, ठीक है। जो कारपेट होता है वो इधर बहुत अच्छे मिलती है और उसके लिए फेमस है ये। इस्तानबुल में देखा होगा बहुत सारे लोग उधर ऐसे कारपेट बड़े बड़े ऐसे कालीन बोलते जो, वैसे मिलता है उधर। Then ninety five, a river which make a border between India and Nepal, कौन सी रिवर है? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। जैसे अगर इंडिया और बीच में बस नेपाल है और इधर इंडिया मान लो, तो ये रिवर बस एकदम बीच में फ्लो करती है और ये बॉर्डर बनाती है। कौन सी रिवर है? तीस्ता रिवर, कोसी रिवर, काली रिवर या गंडक रिवर। तो इसका करेक्ट आंसर है गंडक रिवर, ठीक है। ये जो है ये रिवर बॉर्डर बनाती है। 96 which state is known as basket of eggs, ठीक है, कौन से स्टेट को बास्केट ऑफ एग के नाम से जाना जाता है? तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, उत्तराखंड या नागालैंड। तो ये इसका करेक्ट आंसर है आंध्र प्रदेश, ठीक है। यहाँ पे अंडे ज़्यादा होते होंगे इसलिए बास्केट ऑफ एग्स के नाम से इसे जानते हैं। 97 which city is the highest producer of leather in India? Leather चमड़ा जो बोलते हैं हिंदी में, ठीक है, उसका हाईएस्ट प्रोड्यूसर कौन है? मुंबई, कानपुर, भरतपुर या जमशेदपुर। तो इसका करेक्ट आंसर है कानपुर। कानपुर में सबसे ज़्यादा लेदर प्रोडक्शन होती है।
Ninety eight, which country is the highest producer of diamond? Diamond का हाईएस्ट प्रोड्यूसर कौन सा है, कंट्री है, ठीक है। Mexico and South Africa, Sweden and Sri Lanka, Russia and Australia, China and USA, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर है रशिया एंड ऑस्ट्रेलिया। ये दो कंट्री जो हैं, इधर डायमंड का प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा होता है। चाइना में क्या होता है, गोल्ड का प्रोडक्शन सबसे ज़्यादा होता है, ठीक है। गोल्ड का प्रोडक्शन सबसे ज़्यादा चाइना में होता है और मेक्सिको में सिल्वर का प्रोडक्शन सबसे ज़्यादा होता है। इधर gold. 99, Yadavindra cup is associated with which sports? ये जो यादवेंद्र कप है ये कौन से स्पोर्ट्स से एसोसिएटेड है? टेबल टेनिस, फुटबॉल, क्रिकेट या हॉकी? तो ये हॉकी से रिलेटेड, ठीक है। फुटबॉल का एक कप होता है दुरंत कप, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। और क्रिकेट के तो बहुत सारे होते हैं, मतलब सारे स्पोर्ट्स के बहुत सारे होते हैं, लेकिन इसका जो ये ऐसी नेशनल लेवल पे होते हैं और ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब ये last question, Asia largest bus terminal is situated in which city? Asia का लार्जेस्ट बस टर्मिनल है जो कौन सी सिटी में सिचुएटेड है? बीजिंग, चेन्नई, नागपुर या नागालैंड? बीजिंग तो इंडिया का ही नहीं है तो ये होगा ही नहीं, ठीक है। इसका करेक्ट आंसर है चेन्नई, ठीक है। यहाँ पे ये सिचुएटेड है और ये बस टर्मिनस का नाम है क्या है? Mofussil bus terminus. Okay, so this was the last question guys. I hope you find this video helpful. अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thanks for watching.